Namaste, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूँ Moni Singh, a mother, an engineer, an entrepreneur and a lifelong learner. वैसे तो मैंने बहुत वीडियो बनाए हैं पहले, ज़्यादातर इंग्लिश में, हिंदी में ये पहला अटेम्प्ट है, तो थोड़ी खिचड़ी बनेगी। <laughs> आशा करती हूँ कि आप इसे पसंद करेंगे। हम सब लगे हैं अपने बच्चों को कुछ बनाने में। मेरा बच्चा बड़ा होगा, लड़की हो या लड़का, वो पढ़ेगा, बड़ा नाम कर, करेगा। हम जो इंडियन माँ बाप हैं, हमारी सबसे बड़ी ख्वाहिश यही है, है ना? मैंने अपने पापा मम्मी को यही करते हुए देखा और अब खुद भी, और अपने आसपास जो फैमिलीज हैं उनको भी देख रही हूँ। तो हम चाहे इंडिया में हैं या दुनिया के किसी भी शहर में बस जाएं, हमारे बच्चे आगे बढ़े, ये एक कॉमन धागा है जो हम सबको जोड़े हुए है। अब कितनी कहानियां सुनी हैं हमने। इंडिया से इंजीनियरिंग किया, फिर अमेरिका आ गए, अच्छी कंपनी में नौकरी कर लिया। बस मेरी भी शुरुआत कुछ इसी तरह से हुई। लेकिन जब मेरे अपने बच्चे हुए तब दिमाग में खटपट खटपट शुरू हो गई और फिर बड़ी हिम्मत जुटाने के बाद मैंने कॉर्पोरेट अमेरिका को टाटा बोल दिया <laughs> और वहां से शुरू किया कुछ ऐसा जिससे बच्चों के लिए कुछ अच्छा कर सकूं, और सिर्फ एक माँ की तरह नहीं, लेकिन एक एजुकेटर की तरह ये बच्चों को कैसे तैयार करना है इस बारे में। तो मैं आपको इसकी झलक पिक्चर्स के थ्रू दिखाती हूँ। कुछ ऐसा किया कि लोग आके पूछने लग गए कि क्या तरीका है, सही तरीका क्या है बच्चों को आगे बढ़ाने का, बच्चों को तैयार करने का। कहीं पर टीवी में इंटरव्यू हो रहे थे, कभी मैगजीन में न्यूज़ स्टोरी हो रही है, कभी अवार्ड्स हैं, कुछ रिकग्निशन है। लोग एक्सपर्ट की तरह आके पूछने लग गए, बताइए क्या करना सही है, कैसे। और ये सब कुछ होता गया और इस इस तरह से जो ये चाहे parents हों, चाहे teachers, educators, स्कूल, जगह जगह पांच देशों में और अमेरिका, मैक्सिको, दुबई, जगह जगह पर ये हमारे तरीके की आ, आ, की आ, सीख होने लग गई और वो बच्चों को सिखाने लग गए।
अब ये सब पिक्चर देखने में तो अच्छे लगते हैं, है ना, लेकिन ये पिक्चरों में थोड़ी दम है, सारा दम पिक्चरों में नहीं है। ये सब तो मैं कहती हूँ साइड इफेक्ट है, साइड इफेक्ट है किसी और चीज की। तो चलिए सही असर देखते हैं, सही चीज क्या है, किस चीज का असर है ये जो पिक्चर आपने सब देखे। असली में जो होता है, जो असर होता है, जो इम्पैक्ट है, वो कुछ ऐसा है। एक सातवीं या आठवीं क्लास की लड़की, उसका नाम एसेंस, यहाँ पर मैं मैं नॉर्थ कैरोलिना के राली शहर में हूँ, और वो आके बताती है कि उसका तो साइंस में कुछ इंटरेस्ट था नहीं, लेकिन अब जो वो सीख रही है उससे उसका इंटरेस्ट बढ़ गया, उसके मार्क्स भी अच्छे आने लग गए। फिर एक टीचर एक टीचर रह चुकी इलिनॉय, इलिनॉय एक स्टेट है जिसमें शिकागो है, तो वो उसने अम, उसने अपना बिजनेस शुरू किया यही बच्चों के साथ में अम, उनको तैयारी करने के चक, के लिए, और अपने हस्बैंड और अपने बच्चों के साथ में। और तीन साल में उन्होंने अपना प्रोग्राम को 25 जगहों में फैला लिया। मेक्सिको कंट्री के एक रूरल छोटे से गाँव सा समझ लीजिए, वहाँ की जो schools हैं, वहाँ के टीचरों को हमने सिखाया कि कैसे बच्चों को हाथ से अम, कुछ करके उनको अम, अ, सिखाया जाए, कैसे creativity सिखाई जाए, कैसे क्रिटिकल थिंकिंग सोचना है, वो सोच कैसे होनी चाहिए जब आप कुछ नया बना रहे हैं। एक engineer यहाँ के वर्जीनिया के स्टेट में, उन्होंने अपना बिजनेस शुरू किया, और वो वो अपने मिड लाइफ में ना, जब आप लो, लोग सोचते हैं कि अच्छा अब आगे क्या करना है, आधी लाइफ बीत चुकी है, आगे का क्या है, और कितनी बार ये ख्याल आता है कि सेटिस्फैक्शन कैसे मिले लाइफ में, है ना, क्योंकि पैसे कमा रहे हैं, ये कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है होड़ में लगे हुए हैं, तो आप सोचने लग जाते हो कि कुछ और होना चाहिए, कुछ ऐसा कुछ जिससे कि हम आ, कोई बड़ा इम्पैक्ट कर सकें। तो ये engineer वर्जीनिया की, उन्होंने आके हमसे सीखा और फिर वो अपने शहर में लेके गई, और वहाँ उन्होंने फाइनली अपना फुल टाइम जॉब छोड़ के वो भी बच्चों को अ, अ, सिखाने में उन्होंने अपना पूरा अब डेडिकेट हो गई हैं। फिर अब एक बड़ी कंपनी सोचिए, बोइंग जैसी कंपनी, उन्होंने दुबई में अम, अ, बच्चों के लिए कुछ करना चाहा तो हमारे पास फिर वही हमसे अम, हमारे तरीकों को यूज़ करके उन्होंने भी कुछ प्रोग्राम किए बच्चों के लिए। तो ये चीज़ें हैं जिनसे कि आप एक एक अम, एक फुलफिलमेंट होती है, एक सेटिस्फैक्शन होती है, क्योंकि अल्टीमेटली आप ये नेक्स्ट जनरेशन के लिए एक सही तरीका सोच बता रहे हैं।
तो पिछले 11 सालों में जो मैंने सीखा है, जो सिखाया है, और सच पूछें तो अभी भी सीख रही हूँ बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए, वही मैं आपसे शेयर करूँगी इस चैनल के ज-, जरिए। और ये, यही स-, अ, जो, जो मेरा जो प्रोसेस है जिससे मैं ये करती हूँ, जो मैंने जगह-जगह teachers, educators को जगह-जगह लोगों, अ, में सिखाया है, ये मैंने अपने बच्चों में भी आजमाया है, है ना। तो मेरे दो बच्चे हैं जो अब तो, अम, दो बड़े बच्चे तो अब कॉलेज की तरफ बढ़ने वाले हैं जल्दी ही, और अब एक मेरा छोटा बच्चा है वो 5 साल का है, वो अब शुरुआत करेगा इन्हीं सब प्रोसेस में। तो मैं आपको इस चैनल के साथ वो सब चीज़ें सिखाऊंगी और आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और शेयर कीजिए। अगले वीडियो में आपसे जिक्र करूंगी कि ये दुनिया अगर आप साइंस और इंडस्ट्री के हिसाब से देखें तो जा कहाँ रही है और ये क्यों ज़रूरी है, क्योंकि हम अपने बच्चों को तो फ्यूचर के लिए ही तैयार कर रहे हैं, तो ये ज़रूरी है जानना कि ये आगे जा कहाँ रहा है। आप सुनते होंगे, अ, अ, इंडस्ट्री 1.0, 2.0, नहीं सुना है तो मैं बताऊंगी ये क्या है। फिर आप सुन रहे होंगे मेटावर्स, अब ये मेटावर्स कौन सी चीज़ है, मैं इन सब के बारे में आपसे बात करूंगी अगली बार। और फिर हम ये देखेंगे कि जब ये दुनिया जिस तरफ जा रही है इसमें आप अपने बच्चों को कैसे, कैसे तैयार कर सकते हैं। एक ये, अ, मानना है हर जगह कि बच्चों को साइंस कराएं, इंजीनियरिंग कराएं, टेक्नोलॉजी के बारे में सिखाएं, सही है, सिखाना ज़रूरी है, लेकिन क्या वो सफिशेंट है? क्या बस यही, यही है जो हमारे बच्चों को आगे के लिए तैयार करता है? इसके बारे में आगे बात होगी। तो तब तक के लिए नमस्ते और आशा करती हूँ आपसे जल्दी मुलाकात होगी।